प्रिये जन्ट सहज्योग एक अभिनव अविश्कार वास्तविक जो छीज थित है जो है ही उसका अविश्कार कैसे होता है जैसे कि कोलमबस हिंदोस्तान खोजने के लिए चल पड़ा था तब क्या हिंदोस्तान नहीं था गद नहीं होता तो खोज किसी की करा था सहज्योग तो है ही पहले ही से है उसका पता सिर्फ अभि लगा है सहज्योग ये परमतत्व का अपना तरीका है ये निसर्व का अपना एक अनूथा तरीका है यही एक ही मार्ग है जिसे मानव जाती को क्रांती से इवल्यूशन से उस आयाम में उस डाइमेंशन में पहुचाने का एक तरीका है एक व्यवत्ता है जिससे मानव उस चेतना से परिचित हो जाए उस चेतना से आत्मसाथ हो जाए जिसके सहारे ये सारा संसार, सारी सिष्की और मानव का रुधे भी चल रहा है बहुत कुछ इसके बारे में लिखा गया है कुरातन कालों से ही खोज होती रही मनुष खोज कुछ रहा ही है हर समय चाहे वो पैसे में खोज ले, चाहे वो सब्ता में खोज ले, चाहे वो प्रेम में खोज ले वो किसी न किसी खोज की और दोर रहा है लेकिन उस खोज के पीछे में कौन सी प्यास है वो शायद वो जानता नहीं उसके पीछे में सिर्फ आनन्द की खोज है आनन्द की खोज में वो सोचता है कि बहुत सी गर संपत्ती खच्छा कर ले तो उस आनन्द में लए हो सकता है लेकिन ऐसे भी देश अनेक हैं गिन्होंने संपत्ती में बहुत कुछ प्रगती कर ली कि बहुत कुछ पा लिया है और अक्षयंत दुखी है आनंद तो दूर रहा हजारों लोग वहां आत्मात्याय कर रहे हैं सारे फोज के पीछे में आनंद की प्यार साथ को भसी पे चली जा रही है किसी अग्यात की है सारे इन फोजों में ढूनते ढूनते जब मनुष हार जाता है कि कहीं मिलता नहीं तो वो धर्म की और मुटता है और धर्म की और भी जब मुटता है तब भी वो बहारी खोचता है सारण ये है कि जो वो खुद है स्वयम है वो खुद है उससे अपरिच इसलिए अपने से मनुष्य भागता है हर समय अपने से भागता है दो मिनित अपने साथ नहीं बैठ पाता है उसको अगर दो मिनिट अपने साथ बैठने को कहो, तो वो कहता है प्रभू, ये क्या मेरे लिए सजा हो गए? जिसको आजकल boredom कहते हैं. आदमी अपने से इतना क्यों उबा हुआ है, सोचने की बात है कि मनुष्य अपने से इतना क्यों जोड़ों से भागा चलाए? क्योंकि वो अपने से अपरिजित है, अपने सौंदरि से, अपने वयभव से, अपने ग्यान से और अपने प्रेम से अपरचरीत पनुष्य आनन की खोज बाहर की और करते हुए दोड़ रहा है, आनन बाहर है, वो अंदर है, आप में हैं आप स्वयम आनन सुरूप, आप परमात्मा मनुष्ष जो कुछ भी सोचता है अपने मन से वो मन के दाइरे में लिमिटेशन से मन से परे की जो बात है वो इस मन से समझने वाली है अब जयता मेरा भाशन भी है यह भी आप के लिए सिर्फ बात्चीस भी यह जा आप उस परमात्मा को नहीं जा जा दी जितनी भी इस पर मैं बाथ दफ़ती जाओ उसमिरी ही आपके मन पे इसका बोजह बंती बाथ हुर्मान की बाथ है कि कोई बोजह में रखो तो उसका भी बोजह बंती जाए इसी तरह की व्यवस्ता आज तक अजूरी ही रही है, लेकिन नव निर्मान की बात में आपसे करने हैं, सिर्व बात ही नहीं उसका अभुष्का जो की खोश भीकला है, उसक्रांसी के मार्ग में ऐसा ही होता रहा है, कि कोई प्राणी अति विशेश स्पेशलाइजेशन में या विशेशा के हो गया, तो वो लूप जाता है, खतम होता है, उसी तरह से मनुष का भी हुआ जा रहा है कि इतना ज्यादा आपस की जो विरोध और कॉंपिटिशन चल गई, उससे मनुष ने भी अपने दिमाग को इतना ज्यादा विशेश अग्य कर लिया है, कि वो फटा चला जा रहा है उसका, और एक अब नया तरह का मानवाने की ज़रूरत है, जो इस मन से परे इस शक्ति को जाने, जो इस मन को भी चलाता है, और इस रधे का भी पंदन करता है, उस शक्ति को जानने के बारे में, कितनी ही बाते आप करिये, और कितना ही उस पर प्रेट न करे, आप वहां नहीं कोई मैं ऐसी विशेश बात को कही ही रही है नानक जी को आप पहें, कबिर्दास्ची को आप पहें आप वसिष्ट को गुरुओं के जहूं जनक के बारे में आप पहें अपने देश में छोड़ी बाहर के देशों में भी हजारों लोगों को जो जो पाल हुचुके हजारों वर्षों से ऐसा ही लिखते आप यही लिखते आप हैं जो मैं कह रही हूँ कि जो पाना है, अकस्मात अंदर होता है लेकिन वो भी विचारे कहते ही रह गए क्योंकि शायद वो भी इसे खोज नहीं पाए लेकिन गर वो नहीं खोज पाया इसका मतलब ये नहीं कि वो कुछ कम गर कोलबस इंदोस्तान नहीं खोज पाया था इसका मतलब ये नहीं कि वो कोई कम था और बाज में जिन लोगों ने उसे खोज लिया है उन्होंने कोई उनको नीचे हिराने के लिए नहीं कि एक सामुही खोज रही है। आप लोग सब अलग-अलग हो करके सोचते हैं तब इस तरह से बात बहुतों के दिमाग में आती कि माता जी कुछ अलगी बात है। मैं इन सब खोजों की खोज का ही पता आपको दे लिए। आज तक अच्चन कष्ट उठा करके नजाने किसनी ही मानव में इस तरह ध्यान गिया है। साइकॉलोजिस ले लिजिए, बायोलोजिस ले लिजिए, बड़े-बड़े साइंटिस्स ले लिजिए। वे भी एक हद तक ज्यातर के हार चुए। बहुत-बहुत सब्सक्राइब। और जो महंत हो गए, रियलाइज हो गए, वो लोग भी पा लिया, लेकिन दे नहीं। इसका कारण समय। परमात्मा के जिए समय अनंत है। कोई लोग उसे ऐसा सोचते हैं, कि जो लोग पीछे हो गए, और जो लोग आगे हो गए, जो मर गए, उसो बड़े हो गए। कौन मरा है, मैं यह पूछना चाहती हूँ। कोई मरता ही ह। जितने भी मरते हुए परलोग में बैठते हैं और वापस यहां लोटाते हैं, फिर परलोग में बैठते हैं। प्राणी मात्र से कुछ-कुछ लोग मनुष हो जाते हैं, लेकिन अधिकतर मनुष पर लोग से वापस यहां पर और यहां वेफित पर यही आना जाना लगा हुआ है, कोई मात्र, तो हो सकता है कि आत्मे से जो आज यहां बैठे हैं, यह भी जन्म जन्मांतर की खोच दिये होए जो पैंख और आप पांच हकते हैं तो उसमें एक इत्चना वाद्विवाद की एक साधरन की बात, जो मुझे बड़ी बच खाना थी बच खाना की बाता, कि लोग हरे इक तीश का राजकारन बना ले से, एक मात खाना खाने को दे रही है, उसका भी राजकारन बनाने स यहां पर जो लोग रियलाइज लोग बैठे हैं वो समझ रहे मैं क्या कहने धर्म की खोज में मनुष्पर लोखी तक पहुंच पाया है अभी तक परम सब्सक्राइब और जो परम ने पहुंचे भी थे वह परम को नीचे नहीं ला सके और लोगों के ही यह बास बहुत सक्थे क्योंकि जैसे आप के अनेग जन्मों हैं मेरे भी अनेग दे और इन सब बड़े खोजने वालें से मेरा भी बहुत नज़ी की सम्मन रहा है और वो मेरे जितने अपने हैं शायद आप लोगे जो लोग बड़े धंडे लगाते हैं कि हम मुसल्मान हैं हिंडू हैं यह हैं वो हैं वो सिर्फ एक वखीली लेकर के जूट मूट की आए उनके पास कोई भी गैरंटी नहीं है कि पिछले जन्म में हो सकता है जो हिंडू था ह मुसल्मान रहा हो जो मुसल्मान हो वो इसाही रहा हो जब जन्म जन्मानतर की पास है जब आनंद की पास तो सोचना भी उसी लेवल पे उसी स्तर पे होगा वो स्तर ऐसा है कि जो कुछ परम है वो जड़ नहीं है जो कुछ परमतत्व है वो जड़ नहीं है जो कुछ सक्ल है वो ग्रोस नहीं जो कुछ शूक्ष्म है, वो जड नहीं इस बात को आप ठीक से समझेगे। वो जड में प्रकाशित को सकता है, जड में इंटरस्टेड नहीं है, उसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। जैसे कि बहुत से लोग मुझे बताते हैं कि सादू संस्थे वो परमात्मा से कुछ मांग रहे हैं। और उनको परमात्माने दे दिया। लेकिन परमात्माने ने गिया, ये मैं बता है। परमात्मा को, इसमें कोई भी इंट्रेस्ट नहीं है, कि आपके इतने बच्चे पैदा हो जाएं, जमीन मिल जाएं, आपको घर मिल जाएं, आपको दुनिया भरती, आईशो आराम मिल जाएं, इसमें परमात्मा को कोई भी, हमने परमात्मा को समझने में ही गल्पी करें, पर है ऐसा भी बहुत लोग लिख करते हैं लेकिन कुंडलीनी योग से सिध्धी पाई जाती है ऐसी बार कहीं भी लिखी नहीं गई हां लेकिन जिनोंने सिध्धियां पाई है वो यहीं लिखते हैं कि कुंडलीनी से सिध्धियां आनी के कभी भी नहीं कुंडलीनी आपकी मां आप को नरड़र देने की वो आपको जिल्फ नरजन दई आपको सिद्धियां दे करके परलोक में ठेकने वाली वो मुर्ख माँ नहीं。 जितनी समझ आप के पास उसे कहीं अधिक समझदार है कहीं अधिक प्रेम में वो आपको गलत जगे असब्त में धकेलने वाली दुष्ट मा नहीं कुंदलिनी के योग से जब तक परम तत्व की पहचार नहीं होती है तब तक वो कुंदलिनी योग नहीं है और वही सहज योग और इसकी व्यव मा के पेट में आता है तो जड़ तत्व से उससा सारा शरीर मनबुद्धी चित्ता हमकार सब लेकिन उसके अंदर जो प्रकाश आता है वो माथे के तालू में से जिसे की फॉंटेनेल बोन अंग्रेजी में कहते हैं नीचे उतरता है और अपना ब्रें जिसका आकार ट्रिको जानने के लिए यहां कोई डॉक्टर हो तो समर्ण इसी को हम प्रवाद नर्वास भी हमारे शरीर के अंदर दो ऐसी शक्तिया विराजमान हैं जिसके बारे में हम बहुत कुछ कम जाए और जिसके बारे में हमें पता लगाने में बड़ी बिकत होती है खास करके प्रवास अ अपने योग शाक्त्र में इसे कुशुम और इड़ा और पिंगला ऐसी दो सिस्टम्स पर इड़ा और पिंगला ये दोनों ही अपने शरीर में sympathetic nervous system का उद्भव माने उसका जड़तक जो है वो sympathetic nervous system अब ऐसा समझ लें कि परमात्मा ये पेट्रोल अपने सर में यहां से भर दे और पेट्रोल भरते वक्त वो कुछ ऐसी घटना घटित होती है कि प्रिजम के अंदर से गुजरने वाले उनके किरण आपस में इस तरह से आ करके और पिर मुर जाते हैं जिसे deflect होना करें और फिर नीचे जा करके उनकी एड़ा और पिर ऐसी दो नाड़िया बनती हैं और जो बराबर बीचो बीच शिकर पे बीचो बीच उतरने वाले खिरण आपकी कुंडलीनी बन करके जो सिकोड़ाकार अस्थी अपने मज्जा तंतुओं के नीचे बना हुआ है उसमें वाक् तो जाहिर हो गई कि हमारी कुंडलीनी जो है वो ऐसे जगे बैची हुई है जिसका संबंद सेक्स के कुछ है अब आप गर किताबे पढ़ें तो कुंडलीनी शास्त्र पे आप सब जान जाएगा कि ऐसा होता है वैसा होता ही है लेकिन कुंडलीनी को उठाने वाले जो बहु कि पैरा सिंप्थैटिक नर्वस सिस्टम सुशुम्ना नाडी है जो की बीचोगी और उसकी पहचान एक है कि जब कुंडलीनी उठती है तो आप की खुतनिया बड़ी हो जाने यह तो साधारन बाहर की पहचान है किसी भी डाप्टर से आप पूछने कि जब पैरा सिंप्थ सिस्टम एक्टिवेट होती है तो कुतनिया डाइलेट हो और बाहर भी हम आपको दिखा सकते हैं अगर आपकी नजर फुली हुई हो तो क्योंकि आज तो हर एक चीज का आपको कोई में कोई प्रूफ ही देना पड़ता है नहीं तो कुछ समझ में नहीं इसका भी एक प्रू त्रिकुनाकार अश्टी पे कभी भी कोई समझ में उसके तक ताप कियो और में तो किसी गुblic हैं और ऊज़ते हैं कि आपको दिखाया जा अशकता है और उसके तुलीद में इureau je 7 बीस जञें नहीं 23देनर उसको आप इसके लिए परमात्माने न जाने क्यों एक बड़ी जबरदर कंडिशन लगा दिए एक बड़ी भारी अटकल है उसमें जो देना ही पड़े वो ये है कि कुंदलीनी सुशुम्ना पे तभी आएगी जब परमात्मा का असीन प्रेम उस आदमी में उतर पड़ेगा जब तक वो प्रेम मनुश में उतरेगा नहीं कुंदलीनी उतने वाली नहीं है चाहे आप उचकर वो नाराज हो सकती है गुस्ता हो सकती है लेकिन कुंदलीनी कभी भी नहीं उठ सकती है जब तक वो असीन प्रेम सुशुम्ना के अंदर जगह बनी है खाँ जिए इसकी जगह बनी हुई है हमारे नाभी चक्र और अनाचक्र के बीच में एक बड़ी सी जगह बनी है जब तक उसके अंदर प्रेम उत्रेगा नहीं तब और हमने कुछ अंतर है गैप इस अंतर को आप किसी भी तरह से लांग नहीं पा रहे हैं उसमें कोई फुल नहीं है कि इसको आप लांग कर जाए और ये दो सीडियां बराबर इन इडा और पिंगला नीचे जमीन पर लगए नर्वस सिस्टम की लेफ्ट और राए ये दोनो ही जमीन पर लगी हुई है और बीच वाली अधानत्री लटकी हुई है जो परम में पहुचा आप सिंपथाटिक नर्वस सिस्टम की जो दोनों सीडियां है अब गर कोई साइकोलोजिस हो तो मेरी बात समझ सकता है वो एक जो लेफ्ट हैंड के तरफ में है दाहिने होड है वो आपको पहुचा देती है इगो में अपने अहुकार और जो राइट हैंड साइट में है वो आपको पहुचा देती है आपके सुपर इगो में प्रती अहुकार ये दोनों मिल करके हमारे माथे पे च्छा जाते हैं जैसे कि कोई बलून ना हो उस तरह से उपर आ जाते है और आकर के इस जगे में जहां हमारा तालूग होता है इस पर दोनों आकर के मिल जाए कभी-कभी तो ये पूरे सारे सर पे ही छा जाते हैं कभी तो प्रत्य हमकार जबर्दस होता है और कभी अहमकार जो भी ज़्यादा जबर्दस होता है वो हमारे दिमाग पे च्छाया हुआ और आकर के वो हमारे इस मार्व को रोग देते हैं बंद करें अब जो पेट्रोल हमारे अंदर पैरा सिंप्थैटिक नर्वसिप्टन से बढ़ा गया था कुंदर्मी से बढ़ा गया था उसका प्रोग बंद हो अब हम अलग हो गए अब हम सेल्प हो गए हमें लगा कि अब हम कोई हैं अब अहंकार शुगआ हम हैं अब यही भागने का क्योंकि हम जो हैं वो हम को हम जानते ही नहीं कि हम क्या आप मेरी ओर इतना चित्त लगातर सुन रहे हैं मैं आपकी ओर अपना चित्त नहीं लगा सकते हैं मैं कहूं आप अपनी और चित्त लगाएं, तो आप लगा ही नहीं सकते हैं, क्योंकि आप कट गए उस प्रोथ से जो आप हैं। एक जो रती अहंकर हैं उसपर बोझे जितने भी हमारी और से पढ़ते जाते हैं हर्त तरह कि चुद较 इसको आप कह सकते हैं इस तरह के बोझे जिसमें हम, अपने इप THE E mortgage कि चाए है कि ये करो वो करो, ऐसा नहीं करना चाहिए, वैसा नहीं करना चाहिए, इधर नहीं जाना चाहिए, वो नहीं खाना चाहिए, इस तरह की चीज़े, या ऐसा कहें, कि हम बड़े-बड़े भाशन देते हैं लोगों को, आपको हिंदोस्तानी बनना चाहिए, आपको जपानी बनन आपको इसे नफरत करने चाहिए, उससे नफरत करना चाहिए हम हिंदु हैं, हम मुसलमानें, हिसायी हैं जो और इस अभर हम यह करना चाहिए, जो पिरन नहीं, नहीं करना चाहिए, जो फिरकम नहीं चाहिए पैसा माइ Nos is a JP तो कोई और ही है, बेकारी में बच खाना पन है, करने वाला अपना काम तो करता ही है, लेकिन यही जड़ता हमारे अंदर दोनों है, कि हम उस पेट्रोल को इस्तमाल करते हैं, इन दोनों, इडा और पिंगला से, अपनी सिंपथायटिक नर्वस सिस्टम से, उससे हम अपने को कंडिशनिंग कर लेते हैं, बीच ओभी सुशुना नारी है, आप बहुत से लोग ने मुझे ऐसा भी का, कि माता जी आप तो इनके विरोद में बोच ने, उनके विरोद में बोच ने, करके मुझे क्या करने, मैं तो आप से बता रही हूँ कि आप गलग सीरी पे चड़ गए, सभी उतर आईए, मैं तो बड़े-बड़े गुरु जनों से मिलने जाती हूं, उनके बात करती हूं कि आप कर क्या रहे हूं, कुछ करने से परमात्मा नहीं मिल सकता, इन लोगों से कुछ करवाई हैं यह करने, धरने से परमात्मा नहीं मिल सकता, यह आप को न क्या बता रही हूं? आप पसुष्ट पड़ें, यह नहीं तो आदि शंकराचारे को पड़ें, जो कि historical चीज है. उनको भी पड़े, उन्ह परमात्मा को पाने के लिए कुछ कर नहीं कर लेकिन अंतर उने मुझे में जरा सा थोड़ा सफरक इतना ही अंतर आता है कि उन्होंने कहा था कि परमात्मा को पाने के अभिकारी बहुत ही कम हो इसलिए ठीक है कि कुछ भक्ती में रहें और कुछ अपने उपर योग लोग लग किसी भी तरह का और वैसा भी मन की जो विश्यों के पीछे दौड़ता है और अपने को जिसको इंडलिजन्स कहते हैं उसमें है दोनों ही मन इस कारे के लिए दियता है ऐसा सुन्दर मन जो छोते बच्चों जैसा निश्पाप हो वही इस परमात्मा को पाने का अधिकारी है ऐसा उन्होंने साख साख का लेकिन कौन पढ़ता है उनको उनको कोई पढ़ता जो नहीं ना प्रश्न तो यह है कि हम दोग सभी को पढ़ते हैं और उसमें से उनको ज़ पढ़ा जो आधिशनकाराचारी को पढ़ाजिशंकाराचारी नहीं तो एदुधन की पस्तमा करूगि कि जो नहीं पढ़ते हैं उनको पढ़ते हैं उनको आप जानते को उसमें मुझ में जो अंधर है वो इतना ही में कि वो हुखते दे कि बहुती करोड़ों में एस नो हुते मैं करोड़ों में लाक पतों एंस यह आशावास का झानतर नेहीं है यह समय का झानतर समय ऐसा। कल जू का समा है बड़ा घंगोर उद्ध का समा अंधकार प्रकाश का घंगोर उद्ध का समा आपको पता नहीं क्योंकि आप सिर्फ अभी मुझे ही देख रहें अपने से परे आप किसी को देख नहीं पा रहें लेकिन जो लोग रियलाइज हैं वो जानते हैं कि कैसा कैसा चंग बांदा गया आज कि मिने का रोज है आज दोनों का जो नेगेटिव और पॉजिटिव पोरसे जोनों अपना जोर बांद रहें सिंपथैटिक और पैरा सिंपथैटिक का पूरा जोर है सिंपथैटिक पैरा सिंपथैटिक को चू से चली जा रहे है sympathetic कितना भी चूछ लेगर प्यारा sympathetic अनंद से एकाकार हो जाएगी तो उसमें वो भरता ही रहेगा कितना भी आप पेट्रोल खर्चा करेंगर वो पेट्रोल पंपी में लगा हुआ है उसी गैडर यह सारी sympathetic का sympathetic की जो active consciousness की side है जहां से आप सारा काम करते हैं जिसे इनर्जी इस्तामाल करते हैं वो अगर अव clown केंशर जैसा रोग ज़ा है और जिशे तरफ में उपर इगो होता है वो ज़यादा इस्तामाल हो तो पागलपन आजा है हम किसी को ठीक ठाक नहीं करते हैं ये भी कहना है कि हम बीमारियां चीख करते हैं एक तरह से गलत ही बात है क्योंकि वो तो प्रासिंथाटिक नर्वस सिस्टम जो कि इन दोनों भी सिस्टम को ठंडा कर देती है अपने आप की मुश्च जो नहीं वो ठीक हो जाते है गर कोई पागल्पन होगा तो वो भी ठीक हो और गर कोई आप के अंदर में ओवर एक्टिविटी से कैंसर जैसा रोग होगा वो भी की कैंसर का इलाज सिर्फ सहज योग और कोई उसका इलाज अंसार में नहीं है ये बात सिद्ध हो जाएगी हम जानते हैं कि थोड़े दिन में बिलकुल ये बात सिद्ध हो जाएगी औ और हमने बहुतों का इलाज भी जो किया है कैंसर का, वो भी लोग यहां बैठे हुए है, वो भी बता सकते हैं, तो एक बात पहिए और शुजू से ही कह रही हूँ कि चित्त हमारा कहा है, चित्त क्या उस कैंसर पे है, जो इस शरीर को जर जर किये हुए है, जो कि जड़ है, हम करा काम चैतन्य का, जरता का कोई काम ही नहीं है, हमको इसनी आदर जरता की हो गई है, इसनी आदर जरता की हो गई है, कि मनुष छोटी-छोटी जड़ बातों से सिपल जाए, चैसे मैं आप से कहूँ, एक ती हमारे पास आती है, उनको रियलाजेशन हो गया, और वो काफी इच्छे से देने वगरे लगें, लेकिन रियलाजेशन का मतलब भी यह तो नहीं कि आप वयस हो गए, आपका फुनर जन्म हो गया, आप बच्चे हो गया, आप उनको आगे बढ़ना चाहिए, उस पर उनका चिस्त, मेरा लड़का जो है वो ठीक हो जाए, मेरे बच्चे ज लोगे तो भी चित वही है जिसे आप छोड़के आए, जिसने चैतन्य पर चित रखा है वो बहुत मुचा उच्चा उच्चा है, आपके बीच में भी ऐसे लोग बैठें कि जो बढ़े उच्चे, सब देवता स्वरूत है, यह लोग बंदनी है, यही देवता है, इनी को द जगा करने जिनियर वाद विवाद करने का आज कमड़े? रहे निए, क्योंकि वो लोग वाद विवाद ही करते रहेंगे, क्योंकि शंकराचारे नहीं भी कहाता ना, कि निबन कोठी के लोग है, उंको तो तुछीत है, वो अपने किसी तरह से अपने मंत को अनुशासित करे और किसी तरह से अच्छे से रहे, चोर चकवरी इसे बचे रहे, एक अच्छे सामाधी भटक बनके रहे, इन्तु परम में पाने वाले जो, परम की ओर दृष्टी रखने वाले जो, ऐसी चीजों से संतुष्ट होने वाले ले, जब तक परम आपने पाया नहीं, आपको मेरे उपर भी बिल्कुल विश्वास नहीं करना से, इस धकोशली बादी की बिल्कुल ज़रुवर्टी, किसी भी चीज आपको कोई भी बताया, आप कुछ विश्वास नह करके पहले अपने अंदर पा लिजे, तभी आप मेरे उपर भी विश्वास, यहां कोई बजाग कोलना नहीं है, पैसा कमाना नहीं है, नाम कमाना नहीं है, सिर्फ मुझे यहां मनुष्य का परिवर्टन करने का है, और इस जनम में नहीं हो, तो अगले जनम देख लेंगे, हम तो हमें अनंत में ही रहने के आदस नहीं है, लेकिन आप भी यह सोच लेना चाहिए, कि जो कोई मर कोई सो मर चुके हैं, उनकी बाते लेकर के न दोराइए, चित्ता अपनी और रखिये, शायद हो कि इनमें से आप लेकों जिनोंने कुछ कुछ लिख दिया का, हो सकता है कि आप ही वो परेमारी लोग हो, जिनोंने की बहुत कुछ लिखा और आज की यहां जनम लेकर के आए अपना दावा लेकर, जो हो चुका सो दिए, सहाजयों में जो साधक होता है उसे कुछ भी निकरा, जो दूब रहा है पानी में, वो कुछ न करे तो अच्छा है, लेकिन बागी के तैराख लोग इसे बचाते हैं, और उसे उठाते हैं, यही साधारन करह से सहाजयों आपको जो लोग अपने सूत्र पे उतर गए हैं, जो लोग पार हो गए हैं, जो अपने अंदर एकाकार अपनी शक्ती से हो गए हैं, वो ही सब कुछ करेंगे, आप शान बैखेगा जो अभी सत्पार हैं, आपके सूत्र में आकर वो आपको प्यार देंगे, आपके सूत्र पे आकर वो आपके चक्रों को ठी करेंगे क्योंकि आप अभी अपनी चक्रों को जानते लिए जब आप पार हो जाएंगे तब आप मेरी बात जानिएगा कि हाँ यहाँ चक्र है यह चक्र गूम रहा है वो चक्र चल रहा है उनका ऐसा चक्र है तभी आपको क्लेक्टिव कॉंचस में जिसे कहते हैं सामु ही ये तना उसका आभास पहले ही से नाही नाही करने लोगों का ये स्थान नहीं है और नहीं उनके लिए यहां पर कोई व्यवस्था की जाए ऐसे लोग जो की आप चाहे वो कितने भी लेकिन जो सचाई चाहते हैं और जो चाहते हैं कि हमारे अंदर परिवर्तन हो जाए वो सरांखों पर हमारे और मुझे पूर विश्वास है कि इस जन में ही उनको मिलेगा चाहे उनकी कैसी भी कंडिशनिंग्न हो गई हो चाहे उनकी कुनेजिनी साथ कैसा भी खिलवार हो खिलवार बहुत हो चुके गर मैं कहती हूँ कि किसी की सिंदरीनी की खगाबी आ गई है उसमें लोग मुझे कहते हैं आप विरोज सरे भाई पागलपन की बात है बच्छे एक माँ है गर बच्चे की कोई चीज बिगार देखती है गर उससे वो बताती तो किसी का विरोज नहीं कर तुम्हारी अबोधिता में तुम्हारे साथभी में पर तुम्हारा कुछ बिगार हो जा है तो उसको हम खीक करने के लिए बैचे हो लेकिन पहले ही से इस तरे की बात सोच लेना ये कौन सी आर्पता है ये कौन सी माँ बुरू का आज बुरू कोणिमा का आज जीवत है और स्वहज योग का पूर्ण वरण विशद रूप से करना इसी छोटी समय में कंभव नहीं है मेरा आज विचार था कि काफी विशे पे मैं कहसा कूंगी लेकिन मैं जानती हुए विशे अच्पिंत विशेद है च्शाब अच्छी और मेरे अनेक ध्रान की क्लास में मैंने लोगों से बताया है इतना ही नहीं जो लोग रियलाइज है वो उस सर पे आ गए है कि इस बार को समझता है क्योंकि उनके हाथ से वो प्रवाह वो आनन दहरियां बह रही है वो प्रेम की लहरियां बह रही हैं जिससे वो समझ सकते हैं कि कलेक्टिव कॉंशिसनेस क्या सामुहिक चेतना क्या इसको भी समझना चाहिए कि ये ये कौन की अभी बहुत से लोग आपने ऐसे भी होगे कि मेरी ओर हाथ दर करके बैठें तो आपके अंदर ऐसा लगेगा जैसे हाथ फर्फरा रहे हैं कबस आ रहे हैं आपको ऐसा लगेगा अब उस्ते लोग काएंगे कि यही हमें वाइबरेशन था रहे वाइबरेशन नहीं हैं वह तो आप हमारे विरोध में हैं आपके इंदर कोई चीज हमारा विरोध कर रही है पूरी tougher'll ये जो हम प्यार आपको दे रहें उसके विरोद में खर्थरा ये आप हमारे विरोद में खड़े हैं इसलिए आप खर्थरा रहें वो वाइबरेशन और वाइबरेशन तो तभी हम मानते हैं जिस वक्त आपके सहस्तराथ का चलना रूप कभीर दाजी ने कहा है कि शिखर पर अनहद बाजी शिखर पर अनहद की आवाज आती है माने रुदह में जो स्कंदन है वैसी आवाज आने लगती है वो तो हुई जब तक कूता नहीं जब कूतने पर सारी आवाज सूत करके सारी ही आवाज सूत करके आप परमात्मा से एका काम हो जाते हैं तब न कोई दिर्ष्टी से क्या होता है, दिर्ष्टी से क्या मिलने वाला होता है, तो फिर खोज कहीं, इस दिर्ष्टी से मिलने वाला वो नहीं है, और इस काम से सुनने वाला वो नहीं, कि तु वो जानना है अंदर, जिसने उसे अंदर से जाना है, वही उसे समझ सकता है, दिर्ष्टी इसे क्या बहुतों को दिखाई देते हैं, बड़े-बड़े भिष्मे दिखाई देते हैं, बड़े-बड़े लोगों को चित्र दिखाई देते हैं, बजो बहुत से लोग आकर बताते हैं, उसको चमत का, मैं कहती हैं, बेटे, इससे परे परमात्मा है, ये सब परलो, सम्मरि परमात्मार्शे होंगे तब इस सब चीजों का अर्फ लगेगा जो उस्ताकार बनी बेची इस आनंद लहरी से लोगों ने बहुतों को ठीच जिए बिमार्यां ठीचे लेकिन सबसे बड़ी चीज हुई है जिसका मुझे बहुत आनंद है कि दस आदमी पार भी होगे तब ने कि इतने जल्दी कोई पार को होता है नहीं होते हैं बहुत से लोग नहीं होते हैं चार-चार साल लोग हमारे पास आ रहे हैं बहुत बड़े-बड़े लोग है कोई तो बड़े-भारी मिनिस्टर साब है कोई गवरनर साब है कोई पूछा है नहीं होते तो नहीं होते हम तो पैसा दो लेना है नहीं, कि आप दो हजार रुपया देजी हम पार कर दें, सर्टिफिक्ट देजी। यह जो नहीं हुआ सो और नहीं हुआ भई हुआ सो जी। अभी हम अमेरिका गए थे, वहां पर एक साफ बहुत बड़े राजा है वहां मिलें, वह हमारे साथ हुआ वह हमसे कहने लगे कि माता जी यह क्या आप जो आता उसको पार कहते हम को ने कहते हैं। हमने क्या किया। मैंने का बेटे हम तुमसे कुछ सहेंगे नहीं क्योंकि तुमें दुख होगा, तुम धर्व के उपर में इतना लेक्चर होते हैं, तुमने कभी धर्व में उत्रे हो क्या, यह राज दिन तुम जो अपनी जान को मारे ले रहे हो, यह कुछ यह मारे, तुम जरा इसे छोड़ो फोड़ा सब परमात्मा पे छोड़ो, चार दिन बीद गए उसे का मैं यह आप को हम मान गए, हम इंडिया में गए तो सब लोगों ने हमसे का कि चुंतो भईया एक्दम पारो, और तुम हमारा अक्तार्य करो, तुम हमको रुपिया दो, और यह करो, सब ने हमें सर्टिफि अब जो नहीं होए वो नाराज हो जाते हैं, और मेरे खिलाब जा करके कुछ तुम बोलने लगते हैं, बोले अब हम क्या करें नहीं हो रहे तुम हम तो चाहते हैं कि सब को राज दिन महनत कर रहे हैं कि आप लोगों हो जाए, लेकिन आप नहीं होते हम क्या करें आपकी बिमारी को छी करना सहच योग कारी नहीं है, यह जान ले हाजिन ही क्योंकि बहुत से faculty य हुआ उन्होंने भी चीफ क्या हुआ। कैसा क्या पता है। सहच योग से पिर शुंदनी की जागरूति और परमात मैं को पाने किसी बात है और कोई नहीं है और ये सारी जो है इसका आप जड़ से संबंद मर जोड़ करते हैं इसको जड़ में नहीं आपड़ा है तो कि बीमारियां तो हजार सरह से चीफ लोपर आपने चुना होगा डॉक्टर लैंग एक आदमी था लंडन में बौट बड़ा डॉक्टर वो मर गया कस्मा वो मर गया उसकी इच्छाय अत्रुप कुछी तो एक फोल्जर था लियक नाम में उसके सूपर इगो में वो घुज़ गया उसके कहन लगे कि तुम लंडन चलो मेरे लड़की के गा जब वहां पहुंचे तो उन्होंने उसके कहा कि तुम इंसे कौम मैं आ तो उसे का कि तुम फिर से मेरा शुरू करो और ऑगनाज़ेशन मैं तुमारी मदद करूँगा को कि यहां पर लोग में बहुत सी डॉक्तर्स हैं जो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं जो अवतरिक होना चाहते हैं उनका बड़ा बहारी इंटर्नाशनल और वो सच्छे लोग है कहते हैं कि यह हम लोग स्पिरिक सिपाते हैं जोटे लिए उसको धगवान का नाम नहीं देते हैं वो कहते हैं और वो लोगों का ऐसा है कि अगर आप चिछी लिख दीजे तो आपको लिख चे बेशे हैं कि दस बज़े इतने काईन पर आपके पास आकर कोई आदमी कुछ कर इसे परम तक्षितों किसी ने पाया है परम को तो मिला नहीं यह शरीर यहां चूप जाएगा और सिख वहां जाकर इस प्रयों कर रहे हैं वो यह भी नहीं जानते हैं वो भी अबोद हैं वो जानते नहीं है कि जिन स्पिरिट को वो आज इस्तमाल कर रहे हैं कल वहीं उलत क हमारे उपकर आए हैं, मैं तो इसकी डॉक्टर लैंग दरूस खोड़ा सा जानते थे, नहीं तो वो अपने लड़के के अंदर क्यों नहीं कुछे, वो इस सोल्जर के अंदर जाकर क्यों नहीं है, और स्पिरिट का देह जो होता है, इस पर यह जड़ नहीं होता है, इसलिए और को जो कुछ देख सकता है, बनिजबत हमारे जिसको कि आप HST कहते हैं, जिसे को आप Parapsychology कहते हैं, जिसे कि आप Pentecostals का वो जो आतमा का आशिरवरात कहते हैं, जो कूधना होता है, जो चीथना होता है, चिलाना होता है, नमने डिशम होता रृष्ट का जिसमेह से कुछ नीचाय है, और आपो नीचा ऍवार्नु सकते हां, आतक्षाय है। जैसे हम है वैसी इस पैसे सिरिक ही, उस तो राक्षप भी होते हैं, महादुष्ण उते हैं। आप उन्हेंने आज देख नही रहे हैं, हो सकतो, आपको आज में दिखा भी तकूऊंगी। जैसे आज Kundalini दिखा रहे हूं, ऐसा समय आज आए तो मैं आपको वह भी दिखा जूँ है। लेकिन हैं, उनका वास्त भी आप देख सकते हैं, उनका असर आप देख सकते हैं, और हर एक रिलिजन में उनके बारे में लिखा है, निंदुों में सुरा सुरों की बात है। जो है को है, जब आप positive की बात करेंगे तो negative आपको दिखाने पड़ेगा कि ये negative ये positive हैं, जो धर्म और अधर्म की बात नहीं कर सकता है, वो हवाई बात है। शिर्फ दर्म की बात करने से कैसे होगा धर्म दिया और अधर्म भी है उसके पूरी सारी डेखाए के धर्म भीन हो कहा द को जो नेगेटिव हो नेगेटिव है, जो पॉजिकें हो पॉज़ुअन। जो नेगेटिव चीज है उपको समर ले राती है नेगेटिव का मतलब है मरीम,Dead, Sympathetic ने-पार्फिः निबिडों से गरी गरी ले वो है और उस नेगेटिव का असर बहुत ज़्यादा उस जगह भोता है जहां पर मनुश्य जड़ होता है जीते बंबई शहर है हम लोग बहुत जड़ है बंबई शहर है राद दिन पैसों की ठंका इलेक्शन के जंडे इन सब चीजों में इतना चित्त उल्जा रहता है राद दिन यह सब पढ़के अपसुन के मनुश्का चित ली नहीं जाता है वहाँ पर इन्कॉाइर ही नहीं है खोज ही नहीं है किरे हम क्यों जी रहा है चाहिए यही सब पढ़ने के लिए उसे गुंडे ने वहां मारा वहां जाके निजर्शन होएं उन्होंने जाके उनकी बुराई करी उन्होंने जाके उनसे ऐसा क्या यही सब पढ़ने के लिए अंतंसार में चाहिए निजर्शन हो जाके लेकिन यह जड़ तत्व तो आपका अपना धिराव इसके अलावा भी कलेक्टिव सब पांशस है जिसे कहना से यह परलोग है और उसके जो नुक्तान हो रहे हैं वही नुक्तान सबसे ज़दा हमारे सहज योग में हो और जिस आदमी पर ऐसा कुछ हो गया हो उसके लिए बहुत सखिन हो जाता है कि वो सहज योग में परमात्मा कुछ का है इसमें दोश हमारा नहीं बिते हैं सज बात है हमारा इसमें कोई भी दोश नहीं दोश ना आपका है ना हमारा है थोड़ा आपके सर्मों का जरूर है नहीं तो आप ऐसे जगे क्यों गये जहां पर जाते हैं आपकर ऐसा दोश लेए पूरी सतर पताना है स्वयम सिर्ट, अपने आप होने वाला जीवन का विकास, यही स्वहजीद, भूच, प्रेप, सिरिक, इनसे आप परम नहीं का, वो मरे हुए लोग है, परम सिर्फ जिन्दा में ही आ सकता है, मरे हुए में अगर आता तो क्यों वो यहां आ रहे हैं हमारे उपर, वहां क्यों न होना चाहिए, आद्ली जब जिंदा नहीं होगा, सतर्थ नहीं होगा, उसकी सेथाना जब तक पूरी तरह से ज्यागुर्ट नहीं होगी, तब तक उसके अंदर सहज्योग नहीं होगी, पूर्न ज्यागुर्ट वस्था में जो चिर्फ आप आते हैं, वही परम होगी, समा मैं कहकी मुझु कि उसमें आप उतर रहें। उससे कोई भी आपको शिरक्थाई पाइदा नहीं है। जिस मनुष्च को परम पा ना है कि जो मैं स्वत्रकता में पूरी स्वतंत्रता में पौँगा वही मैं पौँगा। पूरी स्वतंत्रता आपको, यहां तक किसी भी तरह का भक्ति बाव मेरे प्रति नहीं हो, तिल्कुल नहीं होना जीए। जैसे एक साधारण सौम्यस्प्री होती है, वैसे ही मैं घर ग्रोस्ती के एक साधारण स्प्री हूँ, ऐसा ही समझ लिगे। कुछ विशेश हूँ यह सोचना ही नहीं, ऐसा ही सोचके आईए, यह स्वतंत्रता भी होई चाहिए। कभी आप पाएंगे। चाहे आप दस हो, चाहे आप एक हो हमारे लिए का, इसके नंबर से नहीं होगा। काला की नंबर बढ़ाना होगा, इसमें कोई शंका न, कारिय जोरों मेंगर हो जाए, तो हो सकता। हाला कि परम उपर से बहाँ चाहिए एक नव निर्मान के लिए एक नई चेतना के लिए एक नए तरह के मानव की उसे विवस्था की हुए है इस प्यारा सिंटथा की एक प्रेम, एक ज्यान, एक सौंधर यशाली, मनुष की रचना होनी ही पड़े और होके ही आप लोगों ने इतनी देर तक मेरा भाशन सुनाए गुरू पोर्णिमा के दिन मुझे यही कहने का है कि इस जनम में मैं गुरू हो गई है और तो किसी जनम में ये कारे नहीं किया रहा है पहनी मर्तबा गुरू का कारे करना पड़ा शायर हो कि मा को ही गुरू होना पड़ता है ये कल्जुक का मामला इसलिए वितान पर्मात्मा की जो ही शक्ती है वो किसी मा के ही जुझे से बहे किसी की करना और उसी के प्रेम में पुंदलीमी को संजोया जाए और उसे उस शिकर सक पहुचा दिया जाए जहां पर कि वो अपनी दोरों में अपने आनंद में और अपनी शान में विराजित हो ये शायद हमारे भाग में है इसलिए इस जन में ये गुरू का स्थान सीक्रू मा गुरू बन जाए ऐसा कहीं होना बड़ा कशिम है क्योंकि मा अपसें तो कोमल होती है तुरू तो मार भी देगा पीद भी देगा, दाज भी देगा लेकिन मा एक भी कछिन शब्त बोलते वक्त उससे रुधे में पसोती है तक्रीफ होती है और जब वो देखती है कि मेरे बच्चे कितने ताजना से आये जीए और इंको किस तरह से इंको संजो करके समाज की श्यास उसकी नावे ले जाए तब उसकी जुम्यदारी भी इसमी बढ़ जाए उसका सारा व्यक्तिती पित्रह होगा लेकिन आदी साल से भी लोग कहते आएंगे कि मा से बढ़के गुरू कोई नहीं है गुरू उसी को मानिये जो आप से बड़ा हो बड़ा हो जो आप से बड़ा परमात्वा पांदा सामी ने गुरू के बादों मेह कता था कि गुरू उसे मानिये कि जो स्वैम को पारस है दूसरों को छूटे ही वो सोना नहीं बना देता उसे, पर पारत बना देता है, जन्षा खुद है, वो ऐसा ही दुश्रों को बना देता है, और इसी है, ये मा सुरूप चीज है, मा बच्चों में बूती है, बच्चों के गौरों में गौरों पाती है, इसलिए इस जन्द में शायद परमात्मा की य अभी हम लोग ध्यान में जाएंगे इसके बार में, आप लोग आज कता से इसमें जाएंगें, अपने विशार, अपने विरोध इनको छोड़ें थोड़ी देश की, इसलिए कि आपको अपना मंगल और कल्यां करें, अपने साथ अच्छाएगें, अपने साथ गवाईद, किस अपने भी एक चीज़ को पकड़े बैखे बेखे हो ते च्छोड़ें जेखे हो, हमें आप से कुछ लेना देगा नहीं है, और आपकी सवतनतरता हमें एक्षी हो जिसी भी किसी भी क्यमत से में आपकी सवतनतरता आपके स्वतना जैसे लोग किसे दोर रहे हैं, हाजारों र Guru को आप क्या देंगे आप मुझे कुछ ने दे सकते हैं आप मुझे वाइबरेशन डिने देte. क्या आपको आश्च्रि होगा आप मुझे वाइबरेशन से दे एक दी मेरे पैर में चोट लगी तो एक क्लिकम गया है जो वाइब्रेशन देने लगें, जहां से चोट लगी तो आसी इत्मे जोर उन पर वाइब्रेशन आए कि वो तो धान में चली गई, माताजी तो जगा में वाइब्रेशन आ रहा है, और मेरी जो चोट थी वो एकदम हल्की है, गुरु वो हो, जो आप से कुछ भी न ले सके, जो शिखर पे बैठा हुआ है, वो नीटे की और बहेगा, इसकी और कोई नहीं कुछ नहीं दे, और सब मल की बार, गर मैं किसी से कहती है, मुझे मत देओ, इसलिए क्योंकि वो धखोसला है, आप मुझे कुछ भी नहीं दे, उल्टे आप कुछ मांगते हैं उसे, सारा की सा जो है, वो खौल उता है, और इसमें जोच अंदर से सारी से सारी जभाउशाली, शक्तियां दोडने लग जाती है, इसकी प्रेहिं से इस बच्चे को मैं समाद, जरह से कोई कुछ मांगी ले, परम, परम मांगी ले, आज के दुरुपर्णिमा के दिन, मेरा आपको सब्सक् और जिखें रियलाइज लोग है, उनको विशे इस बच्चे को, और उनको यही बिंची है, कि जैसे आपने पाया है, पूश्रों को देने का पूरा प्रेहिं, उनको भी इस ओर लाने का प्रेहिं है, हो सकता है, वो लोग आपसे नावाज हे जाएं, गुस्ते हो जाएं, मा जाएं यादित हमने सहा हो, इसलिए कुछ भी नहीं, वहाद भीवाद करेंगे, आपको नहीं मानेगे, कोई हट छोड़ दीजिए, जो आपको मानते हैं, उन्हीं पर यानिक रहते हैं, यही कुछ गर देना है, यही आप देज़ें, कि मेरा प्यान सब जगे पूरा और घर दीजिए, बहुत बहुत आपको करेंगे,